दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँगी आप अपने Vivo Y56 5G की फोन में इंकमिंग कॉल आने पे आप अपना फोटो सेट करना चाहते हैं जैसे कोई इंकमिंग कॉल आये तो आपका फोटो स्क्रीन पर दिखाई दे मैं आप लोगों को बताऊँगा आप कैसे कर सकते हैं इसके लिए दोस्तो आपको सबसे पहले अपने फोन में प्लेश्टोर ओपिन करना है क्योंकि आपके सेटिंग में फीचर नहीं मिलेगा इसलिए आप प्लेश्टोर ओपिन करेंगी ओपिन करने के बाद यहां पर आपको सर्च करना है आई काल स्क्रीन आई काल स्क्रीन सर्च करने के बाद यहां पर एप्लिकेसन आप लोगों को दिख जाएगा इस एप्लिकेसन को डाउनलोड करने से पहले आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को subscribe करना है इसके बाद आप लोगों को इस जो है application को download कर लेना है download करने बाद आप लोग इसे open करेंगे open करने बाद कुछ ऐसा interface मिलेगा यहाँ पे नीचे की side start free trial के नीचे आप लोग देखेंगे try limited version का option आपको देखने को मिलेगा आपको try limited version के option पर click करना है जिसी आप लोग इस option पर click करते हो इसके बाद आपको right side corner में नीचे की तरफ arrow मिलता है इस पर click करके आपको last page पर आना है let's do it का option मिलता है इस पर click करना है set and default का option मिलता है अब इस पर click करना है इसके बाद यहाँ पर आपको i call screen का option देखने को मिलेगा इस पर click करके set as default पर click कर देना है इसके बाद आप लोगों को कुछ ऐसा interface screen पर मिलेगा right side नीचे की तरब corner में यहाँ पर right का symbol इस पर click कर देंगे फिर इसके बाद right side नीचे की तरब corner में यहाँ पर setting का icon है इस पर click करेंगे setting का icon पर click करने बाद यहाँ पर add so होगा इसको हम लोग cut कर देंगे इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा change wallpaper का option आपको click करना है change wallpaper के option पर इसके बाद यहाँ पर grant permission के option पर click करना है इसको allow कर देना है इसके बाद आप लोग यहाँ पे जैसे आप permission allow कर देते हैं फिर से हम change wallpaper पर click करेंगे ति यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारे phone में या आपके phone में जितने भी यहाँ पे wallpaper available रहते हैं देख जाते हैं अगर आपको gallery से लगाना है यहाँ पे choose from gallery को option मिलेगा इस पर click करना है आप अपने gallery में आ जाएंगे gallery में आने बाद जो photo लगाना चाते हैं उस photo को आप यहाँ से लगा सकते हैं left side उपर की तरफ three line पर click करके आप यहाँ से album gallery download file जहां कहीं भी आपकी file हो उसको choose भी कर सकते हैं इसके बाद जिसके अंदर आपकी file है photo है उस पर click करके आप जिस photo को लगाना चाते हैं उस पर click कर दीजिए यहाँ पे start like a pro का option लेट इसको cut कर दीजिएगा left side उपर की तरफ cut का button है इस पर click करके cut कर देते हैं इसके बाद कुछ ऐसा interface मिलता है इसके बाद add है तो इसको cut करते हैं राइट साट उपर की दरफ कॉर्णर में राइट का सिंबल इस पर किलिक करके सक्सेश पुलिस सेट कर देते हैं। इसके बाद अब आपके फोन में कोई भी कॉल आएगी तो आपका फोटो दिखेगा। दोस्तों वीडियो पसंद आएट लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।